हर व्यक्ति के जीवन में अच्छे और बुरे दिन आते हैं। ऐसा असंभव है कि व्यक्ति को हमेशा सुख मिले। दुख हमें ये एहसास दिलाता है कि सुख होता क्या है। अगर दुख नहीं मिलेंगे तो सुख का एहसास भी नहीं होगा। अगर दुखों से बचना है तो आपके पास सिर्फ एक ही रास्ता है, वो है अच्छे कर्म और ईश्वर में आस्था और अपने से बड़े लोगों का सम्मान, और जो लोग आपसे छोटे हैं, चाहे उम्र में हो, चाहे कद में हो या किसी भी तरीके से हो, उनकी इज्जत करना और पशु पक्षियों का सम्मान करना, प्रकृति का सम्मान करना। क्योंकि इस दुनिया में जो दोष है ना, वो बहुत सारे दोष है। अगर आप प्रकृति का नुकसान करते हो तो प्रकृति का भी आपको श्राप पड़ता है। अगर आप गाय का, पशु का, पक्षी का अपमान करते हो तो उसका भी श्राप पड़ता है। आप नदी का अपमान करते हो तो नदी का भी श्राप मिलता है। आप पिता का अपमान करते हो, माता का अपमान करते हो, उसका भी श्राप आपको मिलता है। गुरु का अपमान करते हो तो उसका भी श्राप आपको मिलता है। ये सब श्राप दोषों में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो इन सब चीज़ों से आपको बचना चाहिए और यही सब चीज़ें आपके जीवन में दुख लाती हैं। मेरा नाम है एस्ट्रोलॉजर सचिन सिक्का और मैं बात करने वाला हूँ साप्ताहिक राशिफल की। ये दिसंबर के पहले सप्ताह का साप्ताहिक राशिफल होगा और इस सप्ताह में क्या कुछ आपके साथ घटित हो सकता है इसके बारे में हम जानेंगे। और ये जानकारी सामान्य जानकारी है, किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं है। हम अलग-अलग राशियों की बात करेंगे अलग-अलग वीडियो में। आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है इस सप्ताह में, तो ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। चलिए शुभारंभ करते हैं साप्ताहिक राशिफल का आपकी अपनी चंद्र राशि से या नाम राशि से। आपको अगर मेरी बात अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन के बटन को दबाइए और सभी लोगों से एक ही आग्रह है कि कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखिएगा, क्योंकि भगवान का नाम ही हमारे जीवन से दुखों को मिटाने की ताकत रखता है। आइए शुभारंभ करते हैं। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। तो ये है आपकी ग्रह गोचरीय व्यवस्था कुंडली। मास आरंभ में सूर्य मंगल वृश्चिक राशि के लग्न में है, बुध धनु राशि के द्वितीय भाव में, शनि कुंभ राशि के चतुर्थ भाव में, राहु मीन राशि के पंचम भाव में, बृहस्पति मेष राशि के षष्ठ भाव में, चंद्रमा मिथुन राशि के अष्टम भाव में, केतु कन्या राशि के ग्यारहवें भाव में और शुक्र तुला राशि के बारहवें भाव में चलायमान होंगे। तो विदेश यात्रा हो सकती है, खर्चे कुछ ज़्यादा हो सकते हैं, ध्यान रखने की आवश्यकता होगी।
वक्त वक्त पर ये सितारे अपना स्थान परिवर्तन भी करेंगे। एक तारीख को आधा दिन सही नहीं है। एक तारीख की दोपहर से तीन तारीख, तीन बजे के आसपास से आपको रिज़ल्ट मिलने शुरू होंगे। यानी सुबह, जो एक तारीख की सुबह है वो थोड़ी सी गड़बड़ है, लेकिन ती दोपहर के बाद से मतलब तो आप कह सकते हैं कि सूरज ढलने के बाद से, एक डेढ़ बजे के बाद से आपका समय ठीक हो जाएगा और आपको विजय मिलनी शुरू हो जाएगी, कामों में सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। उच्च अधिकारियों से आपका दबदबा बना रहेगा, उनके साथ अच्छी बातचीत होगी, सीनियर से आपका अच्छा बातचीत रहेगी। प्रतियोगिता और में आप जीत सक जीत सकते हैं, किसी परीक्षा कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो वो बहुत अच्छी चलेगी। पैसा आपके पास आएगा, कारोबार अच्छा होगा, नौकरी में तरक्की होगी। चार और छः तारीख के मध्य आपका पूरा ध्यान आपके लक्ष्य पर होगा कि आपको क्या करना है, कैसे करना है। परिवार संबंधी योजनाएँ बनाएँगे, परिवार की तरक्की के लिए काम करेंगे, परिवार में शांतिपूर्ण माहौल रहेगा, मान सम्मान, यश कीर्ति, प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। कुछ अनिश्चित यानी कि कुछ ऐसे लाभ भी हो जाएँगे जो आपने सोचे ना हो, जिसके बारे में कुछ आपको आइडिया ना हो, अचानक से कुछ लाभ हो जाएँगे। मित्रों से आपकी थोड़ी-सी उलझन पैदा हो सकती है, मित्रों से लड़ाई झगड़ा, वाद विवाद हो सकता है या कुछ मिसकम्युनिकेशन हो सकता है। संपत्ति संबंधी मामले यानी कि प्रॉपर्टी संबंधी मामलों में अगर आपका बात नहीं बन रही है तो आप किसी मीडिएटर को या किसी मध्यस्थ को बीच में डाल सकते हैं। सात तारीख को समय उन्नतिदायक रहेगा, हाथ में लिए गए सभी कार्य पूर्ण हो जाएँगे। वृश्चिक राशि वालों के लिए यह सप्ताह थोड़ा सा उतार चढ़ाव लिए भरा है। यदि आप व्यवसाय से जुड़े हैं तो कोई सौदा भी आपका अच्छा हो सकता है, कोई बढ़िया डील आपकी हो सकती है, लेकिन इस डील में आपको बहुत सावधानी रखनी होगी वरना नुकसान भी हो सकता है। इस सप्ताह आपको बाजार में आपकी जो रेपुटेशन है वो बनाए रखने के लिए अपने कंपटीटर से कड़ा मुकाबला करना पड़ेगा। यदि आप किसी पार्टनरशिप के व्यापार में हैं तो आप, आप किसी पर आँख बंद करके भरोसा ना करें। सप्ताह की शुरुआत में कामकाज के सिलसिले में लंबी और छोटी दूरी की यात्राएँ हो सकती हैं। यात्राएँ थकान भरी हो सकती है, उम्मीद से कम रिजल्ट मिलने के कारण थोड़ी सी निराशा हो सकती है। परीक्षा प्रतियोगिता में जुटे हुए छात्रों को मनचाही सफलता पाने के लिए आलस को छोड़ना होगा और ग्रुप स्टडी या अपने सीनियर की मदद लेनी होगी। ग्रुप स्टडी में पढ़ाई करनी पड़ सकती है, कठिन परिश्रम करना पड़ सकता है। नौकरी पेशा लोगों को इस सप्ताह में कार्य क्षेत्र में किसी उलझन का सामना करना पड़ सकता है। उलझने आएँगी, उसको आपको थोड़ा सा इग्नोर करके चलना होगा, अन्यथा आप अपने लक्ष्य से भटक जाएँगे, बेवजह के वाद विवाद में फंस जाएँगे। सप्ताह के मध्य में भूमि भवन से जुड़े हुए मामले आपकी चिंता का कारण बन सकते हैं। मामलों को हल निकालने के लिए आपको कोर्ट कचहरी के चक्कर भी लगाने पड़ सकते हैं। प्रेम संबंध में सोच समझ कर कदम आगे बढ़ाएँ। आप अपने रिश्तों को बेहतर बनाने के लिए अपने लव पार्टनर की भावनाओं का भी पूरा ख्याल रखें, वरना दिक्कतें हो सकती है। जीवन साथी के साथ संबंध मधुर बनाने के लिए आपको बहुत कोशिशें करनी पड़ेंगी। सप्ताह के उत्तरार्ध में परिवार के साथ हँसी खुशी में समय बिताने के अवसर प्राप्त होंगे। देखिए, शुरुआत में जैसे ये महीना शुरू होगा, सूर्य मंगल वृश्चिक राशि में लग्न में होंगे तो सूर्य मंगल का लग्न में बैठना और उनकी सीधी दृष्टि सप्तम भाव पर पड़ना कहीं ना कहीं वैवाहिक जीवन में तनाव पैदा कर सकती है। आपके पति पत्नी के बीच में रिश्ते बिगड़ सकते हैं, आपको गुस्सा आ सकता है, गर्मा गर्मी हो सकती है और थोड़ा सा आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो ध्यान रखना होगा आपको कि आप लड़ाई झगड़ा ना करें, वाद विवाद ना करें, बहसबाजी ना करें। और चंद्रमा भी शुरुआती दिनों में जो है अष्टम भाव में होगा, तो मैंने बताया कि सुबह का समय इतना शुभ नहीं है एक तारीख का। शुक्र तुला राशि के बारहवें भाव में होंगे तो आपके खर्चे बढ़ सकते हैं। हो सकता है खर्चे आपकी ज़रूरत के ही हों, लेकिन ये खर्चे कहते हैं ना, जहाँ आपको सौ रुपये खर्च करने चाहिए वहाँ पे आप दिखावे में सौ की जगह दो सौ रुपये खर्च कर दें। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको सावधान रहने की आवश्यकता होगी। आपकी संतान से भी आपकी थोड़ी बहुत अनबन हो सकती है, इस बात को भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, क्योंकि राहु मीन राशि के पंचम भाव में होंगे। प्रेम संबंध वैवाहिक जीवन में कुछ खटास कुछ मिठास बनी रहेगी। बहुत ध्यान रखते हुए वृश्चिक राशि वालों को चलना होगा। ध्यान से आगे चलेंगे तो बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। केतु कन्या राशि के ग्यारहवें भाव में होंगे तो लाभ हो सकता है, पैसों का लाभ हो सकता है, लेकिन आपको बहुत ध्यान रखना होगा। बजरंग बली का ध्यान रख करिए, धर्म से जुड़ जाइए, मंदिर वगैरह जाते रहिए ताकि आपको शुभ परिणाम मिलते रहें। जितना आप धार्मिक होंगे, जितना मंदिर जाकर मत्था टेकेंगे, जितना कुत्ते की सेवा करेंगे, जितना आप कुत्ते को रोटी वगैरह खिलाएं, उसकी सेवा करें, उतना आपके लिए अच्छा होगा। और आपकी जन्म कुंडली में अगर सितारे कमज़ोर हैं तो उसकी जांच कराना भी आवश्यक है। अपनी जन्म अपनी कमज़ोर जन्म कुंडली को मजबूत बनाने के लिए दिए गए नंबरों पर आप संपर्क कर सकते हैं, अपनी अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। नमस्कार। आप सभी लोगों को यही प्रश्न सता रहा होता है कि हमारी किस्मत कब चमकेगी, कब हमारे पास पैसा आएगा। देखिए, जिसके पास जन्म कुंडली नहीं है, जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है महंगे रत्न पहनने के लिए, जिसको कम समय में कम खर्चे में माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना है, तो वो व्यक्ति इस पायराइट पत्थर को पहन ले। यकीन मानिए, ये पत्थर आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि ले आएगा। ये पत्थर का सिर्फ एक ही काम है, आपको सफलता दिलाना, आपको सफलता दिलाना और आपको सफल बनाना। जब आप सफल बन जाएंगे तो पैसा आपके पास आएगा और पैसे को बहुत तेजी से ही आपकी तरफ खींच कर ले आएगा।
इस पत्थर को लेने के बाद आपके पास इतना पैसा होगा कि आप गाड़ी खरीद सकते हैं, अपना घर बना सकते हैं, बच्चों की अच्छी पढ़ाई कर सकते हैं, अपनी पत्नी, अपने बच्चों, अपने परिवार का सुख जो है वो उनको दे सकते हैं, बढ़िया शॉपिंग कर सकते हैं, बढ़िया घूमने फिरने जा सकते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ों के लिए पैसा चाहिए और ये पत्थर ही आपको पैसा देता है। इस पत्थर को लेने के बाद अपने बूढ़े माँ बाप की आप सेवा कर सकते हैं, उनकी ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं, आप अपनी ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं। तो ये पत्थर आपको सुख देगा। ये पत्थर अगर आपके पास होगा तो आपकी इनकम बढ़ेगी, माँ लक्ष्मी आपके पास आएंगी तो आप शादी करेंगे बढ़िया घर में, उच्च कुल में शादी होगी, फला फूला परिवार होगा। हर तरीके से ये पत्थर आपको खुशियाँ देगा, क्योंकि ये दुनिया अमीरों की है और आपको भी अगर अमीर बनना है, ये सारी चीज़ें जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये सब कुछ चाहिए तो इसे खरीदिए, पहनिए और जीवन में सफल हो जाइए। कुछ लोग कहते हैं कि पंडित जी आपने क्यों नहीं पहना, तो मैं ये कहूँगा आपने तो सिर्फ इतना बड़ा पहना है, मेरे पास तो दो किलो का पड़ा हुआ है, मेरे ऑफिस में आके देख लीजिएगा, और गले में भी पहना हुआ है। आप अपनी जो पैसा होता है लोगों को दिखाते थोड़ा ना हो, तो ये पत्थर आप अपने गले में पहनिए, अपनी तिजोरी में रखिए, माँ लक्ष्मी जरूर आपके घर में आएंगी और बहुत तेज़ी से आएंगी और रोज़ आपके घर में दिवाली होगी। एल सिक्स इसका कोड है, पच्चीस सौ रुपये इसकी कीमत है। तो पच्चीस सौ रुपये पे करिए और ले जाइए माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद। दिए गए नंबर पे आप WhatsApp करें या फिर कॉल करें।